हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त एंड होस्ट RV। तो आज की अनबॉक्सिंग है हमारी वेक्स्ट्रॉन का XC90, जो कि कहलाता है मिड रेंज कंपोनेंट। जी हाँ, ये वैसे वाले कंपोनेंट्स नहीं है, मिड रेंज वाले कंपोनेंट्स हैं। इसमें एक मिड रेंज होती है, एक आपका बुलेट Tweeter होता है और साथ में आपको मिलता है इसका क्रॉस ओवर। कई लोग इसको मिनी एम्पलीफायर भी कहते हैं, जो वो नहीं होता। वो मैं वीडियो जैसे जैसे आगे बढ़ती रहेगी मैं आपको बता दूंगा। इसकी Peak Power की बात करें तो 365 what peak power होने वाली है। बाकी कॉन्फ़िगरेशंस वगैरह तो बॉक्स को हम कर लेते हैं उल्टा। तो चलते हैं यहाँ से vextron XC90 6.5 यानी कि 165 mm two way component speakers हैं दोस्तों। ये हाई टेम्परेचर वॉइस कॉइल है इसके अंदर। Mid range 16.5 centimetre with paper cone है ये हमारा। Titanium tweeter 17 mm with the ferrite magnet के साथ आपको आ जाता है। साथ में यहाँ पे इसका बारकोड दे रखा है, आपको स्कैन करके इसकी डिटेलिंग्स वगैरह और ले सकते हैं। साथ में प्राइसिंग दे रखी है जो 9990, जो एक्चुअल प्राइस नहीं है क्योंकि ये डिस्काउंटेड प्राइस पे आपको प्रोवाइड हो जाएगा। तो ये वाला मेन प्राइस नहीं है, मतलब कि इससे ऊपर आप नहीं ले सकते। बाकी दुकानदार के ऊपर है कि वो आपको कितने परसेंट डिस्काउंट देता है। अब बात करते हैं Specifications की। Mid range power handling continuous इसकी 90 वोट यानी कि 90 वोट RMS का आप बोल सकते हो। Power Handling पीक जो जाती है 350 वोट की जाती है। Sensitivity इसकी 94 dB है। वहीं Frequency Response की बात करें तो 150 हर्ट्ज से लेकर 10K hertz तक जाता है, not bad. और वहीं Nominal Impedance यानी कि ओम 6 ohms का है ये, ना कि 2 ना 4। अधिकतर आपको 4 ohms यहाँ पे दिखेगा। ये 6 ओम का मिड रेंज कंपोनेंट speakers हैं। प्रोडक्ट डायमेंशन वगैरह आप देख सकते हो, 165 mm 165 mm इंटू में 64 mm। अब बात कर लेते हैं Tweeter की। Power Handling कंटिन्यूस 18 वोट का है। Power Handling पीक जो जाता है वो जाता है हमारा 40 वोट। Sensitivity इसकी जाती है 103 dB। वहीं आप Frequency Response की बात करें तो 3K hertz से लेकर 20K hertz तक जाती है। आप देख रहे हो कि दोस्तों यहाँ पे Frequency Response और इसकी Frequency Response में फ़र्क है कि जितने भी हमारे हाई नोट्स होंगे वो उनके हर्ट्ज जो हैं वो ऑलवेज आपको थाउजेंड्स में मिलेंगे, ज़्यादा मिलेंगे। वहीं आपकी मिड रेंज वोकल या लो जो आता है हमारा बेस का, वहीं उसकी Sensitivity आपकी मिल जाएगी 50 हर्ट्ज से लेकर 10K hertz तक। तो मैं एक पर्टिकुलर वीडियो इस पर मैं बना दूंगा, तो आपको लो की रेंज कहाँ तक जाती है यानी कि सबवूफर, मिड की रेंज यानी कि वोकल वो कहाँ तक जाती है फ्रिक्वेंसी, और हाइस की रेंज फ्रिक्वेंसी कहाँ से स्टार्ट होकर कहाँ तक ख़त्म होती है, ये सारी एक मैं वीडियो आपको बना दूंगा। बाकी डायमेंशन दे रखा है speakers का और ट्विटर्स का, बाकी ये इनका अगड़म सगड़म <laughs> दे रखा है जो आप पोज करके पढ़ सकते हो। तो अब हम चलते हैं इसकी बारीकी वाली सील तोड़ते हैं, तो ये सील मैंने पहले ही तोड़ दी थी, तो इसको करते हैं बंद, पलटते हैं और चेंज करते हैं। और इससे पहले कि मैं इसको खोलूं, एक ज़रूरी सूचना, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और उसके आगे लगे बेल आइकन को दबा दें ताकि ऐसी अनबॉक्सिंग वाली लेटेस्ट वीडियोस आपको यूं ही मिलती रहे। तो खुल जा सिम सिम। तो ये है कुछ इस तरह से आपको पैकिंग मिलेगी। इसके अंदर ये गार्ड आएगा। ये देखो पहले से ही जो बुलेट ट्विटर्स वाले मिड रेंज है वो पहले से ही छेद कर रहे हैं, तो इसको हटा देते हैं दोस्तों। तो ये कुछ इस तरह से हमारे Midrange Speaker आते हैं। डब्बा खोलते ही आपको वारंटी कार्ड और इसका मैनुअल थोड़ा मिल जाएगा, तो ऑलवेज़ वारंटी कार्ड को भरवाओ। मेरे से लेते हो मेरे से भी भरा हुआ लो, ताकि इन फ्यूचर कोई प्रॉब्लम आती है तो दिक्कत ना आए। इसको रख देते हैं साइड में। अब हम निकालते हैं इसका क्रॉसओवर। कई लोग इसको मिनी एम्पलीफायर भी बोलते हैं, जो कि एक मिथ होता है, नहीं लैक ऑफ नॉलेज की वजह से नहीं समझ में आता। ये क्रॉसओवर है जो हमारी फ्रिक्वेंसीज़ को बांटता है। Tweeter की फ्रिक्वेंसी को Tweeter में देगा, जो हमारी हाई नोट्स होते हैं। वोकल की फ्रिक्वेंसी को जो हमारे वोकल नोट्स होते हैं जिसके अंदर हम गाना वाना आ जाता है, वो हमें मिड रेंज को प्रोवाइड कर देगा। तो क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त है वेक्सट्रॉन की। तो मैं इसको खोल के आपको दिखा देता हूँ। तो कुछ इस तरह का आपको क्रॉसओवर देखने को मिल जाएगा। Build quality no doubt, finishing और जो कंपोनेंट्स इसके अंदर लगा रखे हैं, कैपेसिटर्स वगैरह, बहुत अच्छा और बढ़िया क्वालिटी के इसके अंदर लगे हुए हैं। वहीं बात करें, आप इसमें दिख रहे होगे TTW इन, तो वो क्या चीज़ होने वाली है दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ। TT मतलब ट्विटर्स, हमारे ये वाले ट्विटर्स जो मैं वीडियो के एंड में आपको ज़रूर दिखाऊंगा। W मतलब speakers, यानी कि वूफर बोला जाता है, लेकिन इसके अंदर आपके speakers हैं, तो वो यहाँ पे वायर लगेगी, माइनस का माइनस में, प्लस का प्लस में। इन में हो गया। अगर आप सीधा हेड यूनिट से चला रहे हो तो हेड यूनिट से वायर इन में लगेगी मन। अगर आप एम्पलीफायर से इसको चला रहे हो तो एम्पलीफायर से वायर आएगी पहले क्रॉसओवर में, फिर क्रॉसओवर से हम अपने W में speakers जोड़ेंगे और T में ट्विटर्स जोड़ेंगे। तो बहुत बेसिक फंडा है, कोई ऐसा नहीं है रॉकेट साइंस, साफ लिखा भी हुआ है। T मतलब Tweeter, W मतलब वूफर बोलते हैं, speakers, और इन मतलब कि इसके अंदर वायर आएगी सोर्स इनकी। तो इसको लग देते हैं हम साइड में। तो एक दो कंपोनेंट्स मिलेंगे इसके अंदर आपको, दो क्रॉसओवर, एक इस सेट के लिए और एक इस सेट के लिए। तो साइड में रख देते हैं। अब बारी आ जाती है हमारे speakers की। तो speakers की बिल्ड क्वालिटीज़ वगैरह हम देख लेते हैं। दोस्तों ये है हमारी ब्यूटी, यानी कि हमारी Midrange Speaker. तो ये पेपर कॉन मटेरियल से बना हुआ है, साथ में बीच में बुलेट दे रखा है। तो बाकी मैग्नेट आप साइज़ देख सकते हो और अंदर का को स्पाइडर दिख रहा हो तो ब्लैक उसमें दे रखा है। और बाकी टर्मिनल्स दे रखे हैं, प्लग एंड प्ले वाला टर्मिनल्स नहीं है इसके अंदर, आपको सोल्डरिंग वगैरह करनी पड़ेगी। और बाकी इसका vextron का इसका नंबर्स वगैरह लिख रखा है ताकि आप जेन्युइनिटी से आप देख सकते हो इसको स्कैन वगैरह करके। बाकी पीछे लिखा हुआ है 300 watt peak power, CX model number लिख रखा है, logo this the registered trademark of, ये सारी चीज़ें लिख रखे हैं जो आप पोज करके पढ़ सकते हो। और डिज़ाइंड इन हांगकांग है। तो दोस्तों अब देख लेते हैं हम इसका Tweeter की Tweeter किस हिसाब से बना हुआ है, बिल्ड क्वालिटी क्या है। हाँ, इसकी मैं वीडियो के एंड में आपको हो सकेगा तो मैं इसका प्रैक्टिकल भी मैं दे दूंगा, एक वीडियो में दे दूंगा। और बाकी प्राइसिंग के लिए भी आपको वीडियो को पूरा ज़रूर देखना पड़ेगा। तो आपको स्क्रू मिल जाते हैं इसको माउंट करने के लिए, तो 6.5 इंच के हैं, तो ये किसी भी गाड़ी के अंदर ईजिली फिट हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आने वाली, क्योंकि इसके माउंट डेप्थ भी कम है, तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली कि आपका शीशा वीशा ऊपर नीचे आराम से हो जाएगा। तो दोस्तों ये है इसका Tweeter, 40 what peak power है इसकी, यानी कि 8 what 18 what something का है ये। तो कुछ बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी बनी हुई है और ये पूरा सिल्वर का क्रोम जो होता है वो है, गाड़ी के आगे लगा हुआ बहुत प्यारा लगने वाला है। एक डैशिंग, एक बढ़िया क्वालिटी की चीज़ लगेगी कोई भी देखेगा तो। बाकी इसकी बैक साइड की बात कर लेते हैं, मैग्नेट साइज़ वगैरह इसका तो कोई मेंशन कर नहीं रखा फ़िलहाल। इसका लेफ़्ट एंड राइट माइनस का ये वाला है, प्लस का ये वाला है। आपको ये इंटरनेशनल रहता है कि अगर किसी को माइनस प्लस नहीं समझ में आ रहा तो आप speakers को आपने उल्टा लेना है, यानी कि ऐसे रख लो। उसके बाद में आप देखोगे जो राइट हैंड साइड वाला है वो ऑलवेज प्लस मिलेगा, राइट मतलब कि एकदम राइट प्लस, और माइनस का आपका जैसे इसमें दे रखा माइनस का ये वाला लेफ़्ट वाला और राइट वाला। ऐसे ही Tweeter में आपको ट्वीटर्स को आप ऐसे उल्टा करोगे तो राइट वाला प्लस का और आपका लेफ़्ट वाला माइनस का होने वाला है। अब बात कर लेते हैं इसके प्राइसिंग की। प्राइसिंग क्या रहने वाला है, जो बॉक्स पे लिखा है 9090 रुपीज़, डिस्काउंटेड प्राइस मिलके आपको अराउंड ये 6000 के अराउंड आपको ये मिल जाएगा। ऊपर नीचे भी हो सकता है दोस्तों, कम भी हो सकता है, 6000 से थोड़ा ऊपर भी हो सकता है, वो रिटेलर के ऊपर है कि वो किस हिसाब से दे रहा है, प्रोवाइड करा रहा है, मार्केट में क्या रेट चल रहा है इस टाइम पे। तो अब बारी है प्रैक्टिकल की। प्रैक्टिकल की वीडियो मैं आपको एंड में दे दूंगा। कोशिश करता हूं कि मैं प्रैक्टिकल ज़रूर दूं, एक जो भी अनबॉक्सिंग वगैरह कर रहा हूं तो मैं। तो दोस्तों फिर चलते हैं प्रैक्टिकल के ऊपर।